दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं dcm shriram स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, यहां पर एक डाउनफॉल हमें देखने को मिला है। आठ सौ सोलह रुपये चौंतीस पैसे के करीब क्लोजिंग स्टॉक ने बनाकर दिखाई। थ्री आवर चार्ट की अगर मैं बात करता हूं तो लगभग सेम रेंज में ही काफ़ी समय से ट्रेड कर रहा है, कोई भी बड़ी तेज़ी हमें देखने को नहीं मिली है। देखिए यहाँ से एक मैं दिखाता हूँ आपको, सपोर्ट लेवल है नीचे की तरफ, ये सपोर्ट लेवल है seven ninety eight rupees forty eight पैसे का। इसको एज अ स्टॉप लॉस की तरह यूज़ करके चलना है। वापस गिरावट आती है और ये सपोर्ट लेवल फिर से ब्रेक हो जाता है और निचले लेवल्स दिखा सकता है। तो सपोर्ट्स का आपको पूरा ध्यान रखना है। बात करें रेजिस्टेंस लेवल की तो देखिए एट सेवेंटी रुपीज़ के इस रेजिस्टेंस लेवल को जब तक स्टॉक नहीं तोड़ता कोई भी बड़ी तेज़ी देखने को नहीं मिलने वाली। तो अभी केवल वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनानी है अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं। बात करें टारगेट्स की, यहाँ से तेज़ी बनती है, एक रिकवरी स्टॉक बनाकर दिखाता है। तो देखिए आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है एट फिफ्टी नाइन हंड्रेड तक के टारगेट्स भी अचीव हो सकते हैं dcm shriram में। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है कंटिन्यू होल्ड करें, लेकिन दोस्तों यहाँ पर फ्रेश बाइंग को अभी अवॉइड करें। यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है dcm shriram में। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।